हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru academy में। मैं MANU VERMA आपका शुक्रिया, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक है hindi pedagogy के जो 3000 प्रश्नों की श्रृंखला चल रही है उसमें आज पार्ट थ्री है। दोस्तों इससे पहले मैंने आपके लिए दो पार्ट करा दिए हैं, तो यदि आपने उनको नहीं देखा है तो इधर आई बटन पर जाइए और आपको वो पार्ट्स मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से और कंसंट्रेट के साथ वीडियो को देखिए। लेकिन दोस्तों उससे पहले ज़रूर बताइए कि आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है, जल्दी से कमेंट कीजिए। और आप सभी लोग कैसे हैं यह भी जल्दी से कमेंट कीजिए फटाफट दोस्तों, जल्दी करिए क्योंकि आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, फटाफट से देखते हैं कि एक भाषा शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है दोस्तों? भाषा का आकलन, बच्चों को भाषा प्रयोग करने के अवसर उपलब्ध कराना, भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया अपनाना, या फिर भाषा की पाठ्य पुस्तक। तो दोस्तों क्या हो सकता है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? क्या भाषा का आकलन महत्वपूर्ण है, बच्चों को अपनी भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना महत्वपूर्ण है, या फिर भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया महत्वपूर्ण है, या फिर भाषा की जो पाठ्य पुस्तक है वो बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों राइट आंसर फटाफट से कमेंट करिए। तो दोस्तों ध्यान रखिए, क्या भाषा का आकलन बिल्कुल गलत हो जाएगा। भाषा शिक्षक के लिए भाषा का आकलन नहीं करना है, पहले क्या करना है तो दोस्तों अभी बताता हूँ क्या करना है। बच्चों को भाषा सीखने के अवसर उपलब्ध कराने चाहिए, बिल्कुल सही है, लेकिन क्या पता इससे मोस्ट सुटेबल भी आंसर मिल सकता है। तो भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया अपनाना बिल्कुल गलत। अगर त्रुटि कर देता है बच्चा तो क्या उसको मारना है? नहीं, बिल्कुल नहीं मारना। कठोर रवैया नहीं अपनाना है, नेगेटिव पॉइंट है एकदम से। भाषा की पाठ्य पुस्तक तो दोस्तों बिल्कुल बिल्कुल गलत हो जाएगा। Option number B is right answer. ध्यान रखिए, भाषा की पाठ्य पुस्तक यानी पाठ्य पुस्तक पर तो केंद्रित करना ही नहीं है, नेगेटिव पॉइंट लगाना नहीं है, बच्चे को दंड देना नहीं है, पुरस्कार देना नहीं है, इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिए, आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा दोस्तों। ठीक है, चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है कि भाषा की कक्षा में भाषा की कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से क्या अपेक्षा करता है? दोस्तों बताइए क्या अपेक्षा करता है? संस्कृत निष्ठ भाषा में ही जवाब दें, बच्चे अपनी मातृभाषा का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें, बच्चे सवालों के बंधे बनाए जवाब ना दें, बच्चे सवालों के बंधे बनाए जवाब दें। दोस्तों राइट आंसर फटाफट से कमेंट करिए। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। अच्छा लगता है कि आप सभी लोग जब कमेंट करते हैं ना तो कसम से बहुत अच्छा लगता है। राइट आंसर क्या हो सकता है? तो संस्कृतनिष्ठ भाषा में ही जवाब दें, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। हो जाएगा दोस्तों, बताइए बताइए जल्दी से। गलत है दोस्तों, नहीं होगा दोस्तों। एक बता एक बात बताइए, क्या बच्चा जो है स्टार्टिंग से ही संस्कृतनिष्ठ भाषा सीख सीख जाता है? आप भी संस्कृतनिष्ठ भाषा नहीं बोलते हैं, ध्यान रखिए, ना हम बोलते हैं ना आप बोलते हैं। ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा। बच्चे अपनी मातृभाषा का बिल्कुल प्रयोग ना करें, बिल्कुल गलत हो जाएगा दोस्तों। मातृभाषा का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है, बच्चा बोलेगा, अधिक से अधिक उसे अवसर मिलेंगे। समझ में आया? तो अगला कुछ ऑप्शन है बच्चे सवालों के बंधे बंधाए जवाब ना दें, राइट आंसर हो जाएगा एकदम से। क्योंकि एनसीएफ कभी आपसे ये नहीं कहता कि जो एक आपका राइट आंसर है उसको रट्टा मार लीजिए और उसको करते रहिए, ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसको, बच्चे सवालों के बंधे बधाए जवाब दें, ये भी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। हाँ तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका कि भाषा स्वयं में क्या है। भाषा स्वयं में क्या है दोस्तों, जल्दी से बताइए। क्या एक नियमबद्ध व्यवस्था है, एक जटिल चुनौती है, एक विषय मात्र है, संप्रेषण का एकमात्र साधन है? दोस्तों फटाफट से कमेंट कीजिए। मेरे जितने भी भाई बहन बंधु जितने भी लोग देख रहे हैं ना वीडियो, सभी लोग कमेंट जरूर कीजिए कि अगर आप यहाँ पर मौजूद हैं तो मौजूद होने का प्रमाण जरूर दें, क्योंकि दोस्तों ध्यान रखिए, क्योंकि आप जब कमेंट करेंगे हम आपको जानेंगे, आप हमें जानेंगे, ये बहुत ही ज़रूरी है। देखिए संप्रेषण बहुत ज़रूरी है, हमारे और आपके बीच में एक संप्रेषण होना बहुत ज़रूरी है, वरना तो आप किताबों से ही ना पढ़ लेते। समझ रहे हैं ना आप, आपके पास किताबें बहुत सारी होंगी, आप किताबों से भी पढ़ सकते थे, लेकिन संप्रेषण जो होता है जिससे हम सीख सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, वो बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए आप लोग कमेंट ज़रूर किया करें, ठीक है। तो दोस्तों बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है, जल्दी से बताइए दोस्तों। तो क्या एक जटिल चुनौती है? तो ये तो नेगेटिव पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट तो पहले ही काट देना है, ठीक है। एक विषय मात्र है, बिल्कुल गलत है, भाषा कोई विषय नहीं है, ध्यान रखिए भाषा कोई विषय नहीं है, इस चीज़ को आप ध्यान रख लीजिए। क्योंकि एक जो अनपढ़ बच्चा होता है, अनपढ़ इंसान होता है, वह भी कोई ना कोई भाषा बोलता है, तो ध्यान रखिए। संप्रेषण का एकमात्र साधन है, बिल्कुल गलत है, केवल संप्रेषण ही भाषा नहीं है, भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है, इसलिए option number first is right answer. चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाषा का प्रयोग। भाषा का प्रयोग क्या है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करिए राइट आंसर, फटाफट से सभी लोग कमेंट कीजिए कि केवल मुद्रित सामग्री में ही होता है, जीवन के विभिन्न, ये विभिन्न होगा दोस्तों, ठीक है, विभिन्न संदर्भों में होता है, केवल परीक्षा में होता है या केवल पाठ्य पुस्तक में होता है। राइट आंसर फटाफट से सभी लोग कमेंट कीजिए दोस्तों, क्या हो सकता है राइट आंसर, जल्दी बताइए। डी हो सकता है क्या? अरे डी राइट आंसर हो सकता है, तो आपको बिल्कुल गलत हो जाएगा दोस्तों, डी नहीं होगा, केवल परीक्षा में होता है, गलत। भाषा का प्रयोग केवल परीक्षा में होता है, क्या आप किसी से बात करते हैं तो भाषा नहीं है वो, तो गलत है दोस्तों। जीवन के विभिन्न संदर्भों में होता है, क्या ये हो सकता है? तो हो सकता है दोस्तों, ठीक है।
बिल्कुल यही है आपका राइट आंसर, यही होगा दोस्तों, क्योंकि केवल मुद्रित सामग्री ही आपका भाषा प्रयोग नहीं है। ध्यान रखिए, आप इसी तरीके से जिस तरीके से मैं आपको सॉल्व कराता हूं क्वेश्चन, उसी तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए कि जो नेगेटिव पॉइंट है ना, जितने भी नेगेटिव पॉइंट हैं उनको हटा दीजिए, जो गलत ऑप्शन हैं उनको कट करना सीखिए और उसके बाद आपका राइट आंसर ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा। आपका pedagogy में एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, आप थर्टी ऑफ थर्टी मार्क्स लेके आएंगे, ये मैं गारंटी देता हूँ। ठीक है ना दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं अगला क्वेश्चन है दोस्तों। स्लाइड को थोड़ा छोटा करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी लेंथी है। तो दोस्तों क्वेश्चन है आपका कि बच्चे अपने परिवेश में स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, इसका एक निहितार्थ यह है। क्या अर्थ है दोस्तों, इसमें क्या अर्थ है बताइए। तो बच्चों को केवल लक्ष्य भाषा का ही प्रवेश उपलब्ध कराया जाए, बच्चों को अत्यंत सरल भाषा का प्रवेश उपलब्ध कराया जाए, बच्चों को बिल्कुल भी भाषा ना पढ़ाई जाए, बच्चों को समृद्ध भाषिक प्रवेश उपलब्ध कराया जाए। राइट आंसर फटाफट से आप सभी लोग कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, एकदम से मस्त। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। चलिए दोस्तों बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो ध्यान रखिए, बच्चों को केवल लक्ष्य भाषा का ही प्रवेश उपलब्ध कराया जाए, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जहां पर केवल की बात हो तो ध्यान रखिए, जहां पर केवल की बात होगा वो आपका 99% आपका रॉन्ग आंसर होगा। ठीक है, वो आपका नहीं होगा क्योंकि वो नेगेटिव पॉइंट में आ जाता है। बच्चों को अत्यंत सरल भाषा का प्रवेश उपलब्ध कराया जाए, बिल्कुल सही है क्या? आप कहोगे क्या सही हो सकता है दोस्तों? तो सरल भाषा का प्रवेश उपलब्ध कराया जाए, क्या ये सही हो सकता है? तो ये गलत हो जाएगा। गलत क्यों हो जाएगा? क्योंकि पहले क्वेश्चन को पढ़िए कि बच्चे अपने परिवेश में स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, अपने परिवेश में स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, इसीलिए ये गलत है दोस्तों। वैसे कहीं ना कहीं ये वाला भी सही है, लेकिन क्वेश्चन को देखते हुए गलत है। ठीक है, बच्चों को बिल्कुल भी भाषा ना पढ़ाई जाए, बिल्कुल गलत हो जाएगा, इसीलिए option number D is right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाषा सीखने और सिखाने का उद्देश्य क्या है? दूसरों की बात समझना सीखना, अपनी बात की पुष्टि के लिए तर्क देना, विभिन्न परिस्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, या फिर अपनी बात कहना। दोस्तों राइट आंसर जल्दी बताइए, फटाफट से आप सभी लोग आंसर कर दीजिए, एकदम से मजा आ जाए। ठीक है, सभी लोग एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। ठीक है, क्वेश्चन दोस्तों पढ़ लीजिए, समझ में नहीं आता एक बार नहीं दो बार पढ़िए, दो बार में समझ में नहीं आता तीन बार पढ़िए, पर जब तक आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आता तब तक आप ऑप्शन को टिक मत कीजिए, ये आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। ठीक है, हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों आपसे, क्योंकि मुझे आपका सिलेक्शन चाहिए। यदि आप लाइक नहीं करना चाहते हैं मत करिए, शेयर नहीं करना चाहते हैं मत करिए, कमेंट नहीं करना चाहते हैं मत करिए, लेकिन आप मेरे लिए 105 प्लस की तैयारी जरूर करिए, बस यही मैं आपसे चाहता हूँ, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, राइट आंसर जल्दी से कमेंट कर दिया आपने सभी ने, इसका राइट आंसर होगा option number C is right answer. क्यों दोस्तों? क्योंकि भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य क्या होता है कि विभिन्न परिस्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग, किसी भी सिचुएशन में हो भाषा का हम अच्छे से प्रयोग कर सकें, ये ध्यान रखिए, ठीक है। दूसरों की बात समझना सीखना बिल्कुल सही है, लेकिन मोस्ट सुटेबल नहीं है। अपनी बात की पुष्टि के लिए तर्क करना गलत है, नेगेटिव पॉइंट। अपनी बात कहना सीखना गलत है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आज आपकी अभी जो है मैराथन क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, तो आपकी ये मैराथन क्लासेस बहुत ज़बरदस्त हैं दोस्तों, आप कंसंट्रेट के साथ ज़रूर देखिए, ठीक है। तो भाषा अर्जन में महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है? ये क्या, हम्म, ये क्वेश्चन थोड़ा मिस्टेक है, पता नहीं इस क्वेश्चन में थोड़ा सा, ये दोस्तों भाषा होगा यहाँ पे, भाषा, ये भातरा नहीं होगा, ये थोड़ा सा बहुत बड़ी मिस्टेक है। ऐसा है टाइप टाइपिंग में कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है, आप समझते हैं इस चीज़ के लिए। ये भाषा कर लीजिए दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, ये भाषा कर लीजिए। तो ध्यान रखिए, भाषा का शिक्षक महत्वपूर्ण है भाषा अर्जन में, या फिर भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग महत्वपूर्ण है, भाषा का व्याकरण महत्वपूर्ण है, या फिर पाठ्यपुस्तक महत्वपूर्ण है। दोस्तों जल्दी से बताइए क्या महत्वपूर्ण है भाषा अर्जन में। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो सकता है, जल्दी से बताइए। क्या भाषा का शिक्षक? तो दोस्तों क्या शिक्षक अगर बिठा दें हम भाषा का तो उससे ही काम चल सकता है? तो आप कहोगे नहीं, ऐसा नहीं है दोस्तों। क्या भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग, एकदम से सही right answer, option number B is right answer. क्यों दोस्तों? क्योंकि भाषा का जब हम प्रयोग करेंगे विभिन्न रूपों में, यही भाषा अर्जन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भाषा का व्याकरण भी महत्वपूर्ण नहीं है इतना, पाठ्य पुस्तक भी इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग एकदम से बहुत मोस्ट सुटेबल आंसर है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं दोस्तों कमेंट करके बताइए, कैसे क्वेश्चन लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं ना, अच्छे लग रहे हैं ना, जल्दी से कमेंट कीजिए। बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा करना किससे संबंधित है दोस्तों? मौखिक परीक्षा से, पोर्टफोलियो से, उत्तर पुस्तिकाओं से, या फिर लिखित परीक्षा से? दोस्तों राइट आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। और इसका राइट आंसर आप सभी लोगों को पता है, और ये हर बार एक क्वेश्चन आया था, कहते हैं ना बेशरम, बेशरम आपने मूवी भी देखी होगी, ठीक है, लेकिन बेशरम जिसे कहते हैं वो यही क्वेश्चन है, ठीक है, हर बार आ जाता है दोस्तों, हर बार ये क्वेश्चन आ जाता है पोर्टफोलियो, ठीक है। तो option number B is right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाषा की पाठ्य पुस्तकें क्या हैं, साध्य है, भाषा सीखने का एकमात्र संसाधन है, अभ्यास परख ही होनी चाहिए, या फिर साधन है। दोस्तों राइट आंसर फटाफट से कमेंट कीजिए। बहुत अच्छे मेरे भाई बहनों, बहुत बढ़िया। और यदि आपको लाइव क्लास का शेड्यूल नहीं पता है तो आज सुन लीजिए, एक बार नहीं दस बार सुन लीजिए। आपका लाइव शेड्यूल है, सुबह आपको दस बजे क्लास मिलेगी लाइव, आपको 12 बजे एक लाइव क्लास मिलेगी, एक आपको दोपहर 2 बजे लाइव क्लास मिलेगी, एक आपको 4 बजे लाइव क्लास मिलेगी और एक आपको रात्रि में 9:30 बजे लाइव क्लास मिलेगी, ठीक है ना दोस्तों। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट से यहीं तैयारी करते रहिए, एक सेकंड के लिए भी आपको हटने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट अच्छी तैयारी कीजिए। राइट आंसर आपने कर दिया तो इसका राइट आंसर ध्यान रखिए, भाषा की जो पाठ्य पुस्तकें हैं कोई साध्य नहीं है, साध्य नहीं है दोस्तों, केवल साधन है, एक साधन है जिससे हम सीख सकते हैं। लेकिन क्या अ, केवल पुस्तकें रख दी जाएं तो क्या हम केवल पुस्तकों से सीख सकते हैं? नहीं, इसीलिए साधन है। तो ध्यान रखेंगे, भाषा सीखने का एकमात्र संसाधन है, गलत, एकमात्र संसाधन नहीं है, अध्यापक भी एकमात्र संसाधन नहीं है। तो सब चीज़ों का मिक्सर होना चाहिए, हमारे पास परिवेश भी होना चाहिए भाषा सीखने के लिए, ठीक है। अभ्यास परख ही होनी चाहिए, गलत, अभ्यास परख से होनी चाहिए, लेकिन मैंने क्या बोला कि सभी चीज़ों का समावेश बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पत्र पत्रिकाएं, पत्र पत्रिकाएं भाषा सीखने में क्या है दोस्तों? बाधक हैं। बूटियों को पढ़, ये दोस्तों बूटियों नहीं होगा, त्रुटियों, आज थोड़ा मिस्टेक ज़्यादा लग रहा है मुझे। त्रुटियों को बढ़ावा देती हैं, बड़ों के पढ़ने की वस्तु है या फिर साधन है दोस्तों। पत्र पत्रिकाएं क्या है दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए, राइट आंसर क्या हो सकता है, राइट आंसर क्या हो सकता है, जल्दी से कमेंट कीजिए। तो पत्र पत्रिकाएं सीखने में क्या है, तो आपको अभी मैंने बताया था कि पाठ्य पुस्तकें क्या थी, तो वो एक साधन थी, तो पत्र पत्रिकाएं भी तो एक साधन होंगी। बस सिंपल सा क्वेश्चन है यार, आप गलत क्यों कर रहे हो? कुछ लोग गलत कर रहे हैं तो गलत मत कीजिए दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका क्या है दोस्तों? प्रभावी तरीका बताना है कि अगर हमें बच्चों का आकलन करना है तो सबसे अच्छा तरीका कौन सा हो सकता है। लिखित परीक्षा द्वारा प्रश्नों के उत्तर देना, प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना या फिर श्रुतलेख करना। दोस्तों राइट आंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा कि राइट आंसर क्या हो सकता है। सभी भाई बहन कमेंट करें जल्दी से। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे भाई बहनों, आपसे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग कमेंट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, तो option number C is right answer है, क्योंकि प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना यही क्या है, भाषा का आकलन करना है, इसका सबसे बढ़िया तरीका है, ठीक है। लिखित परीक्षा द्वारा भाषा का आकलन नहीं किया जा सकता, पूर्णतः नहीं किया जा सकता, ठीक है। दूसरा क्या है दोस्तों, प्रश्नों के उत्तर देने से ही केवल काम नहीं चलने वाला है, यह आपका राइट आंसर है, श्रुत लेख तो नहीं ही होगा, ठीक है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, स्पेशली CTET के लिए क्लासेस चल रही हैं। ये क्लासेस अभी जो मैराथन क्लासेस चल रही हैं वो आपके लिए स्पेशली CTET के लिए, ठीक है। प्रश्न पूछना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना, परिचर्चा में भाग लेना और या वर्णन करना दोस्तों क्या होता है?
प्रश्न पूछना क्या है, ये सब है क्या दोस्तों? प्रश्न पूछना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना, परिचर्चा में भाग लेना, वर्णन करना, ये क्या है दोस्तों? जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, ठीक है। केवल साहित्यिक गतिविधियां हैं, केवल साहित्यिक गतिविधियां हैं दोस्तों, तो आप कहोगे गलत। मैंने क्या बताया था, जहां पर केवल आएगा वो आपका 99% रॉन्ग होगा, समझ लीजिए इस चीज़ के लिए, ठीक है। भाषा आकलन के तरीके मात्र हैं, क्या एक भाषा का आकलन करने का तरीका है? तो इससे केवल आकलन कर सकते हैं, बिल्कुल गलत है, नेगेटिव पॉइंट है, ठीक है। क्योंकि मात्र आ गया, मात्र केवल, ये क्या है, नेगेटिव पॉइंट है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया अभी। भाषा सीखने और सिखाने तथा आकलन के तरीके हैं, क्या ये हो सकता है? तो ध्यान रखिए दोस्तों, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यदि हम बच्चे से प्रश्न पूछते हैं और बच्चे से प्रतिक्रिया लेते हैं, उसके परिचर् परिचर्चा में उसको भाग लेने के लिए कहते हैं और वर्णन करने के लिए कहते हैं, तो ये क्या है, भाषा सीखने और सिखाने तथा आकलन करने का तरीका है। केवल शिक्षण पद्धति नेगेटिव पॉइंट है, केवल लिखा हुआ है, तो ध्यान रखिए जहाँ पर केवल, सिवाय, मात्र ये चीज़ें लिखी होंगी वो आपका 99% एकदम से रॉन्ग आंसर होगा, ठीक है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में, बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में बच्चों को मातृभाषा का प्रयोग वर्जित होना चाहिए। बच्चों को मातृभाषा को समुचित सम्मान स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचय कराना चाहिए। बच्चों को केवल मानक भाषा के प्रयोग के लिए ही पुरस्कृत करना चाहिए या फिर बच्चों की मातृभाषा का ही सदैव प्रयोग किया जाना चाहिए। राइट आंसर फटाफट से आप सभी लोग कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों, सभी लोग अपना आंसर जल्दी से आप सभी लोग कमेंट कीजिए। तो बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में, बहुभाषिक का मतलब होता है बहुत सारी भाषाएं जिसमें बोली जाती हैं, और बहुसांस्कृतिक का मतलब होता है जिसमें कई सारी संस्कृति के बच्चे होते हैं, अलग-अलग संस्कृति से होते हैं, ठीक है। तो बताइए कि बच्चों की मातृभाषा का प्रयोग वर्जित होना चाहिए। अब मैंने क्या बताया कि वर्जित होना चाहिए, तो क्या है दोस्तों, निगेटिव पॉइंट है, तो निगेटिव पॉइंट तो लगाना ही नहीं है, मैंने आपको हजार बार बताया है, ठीक है। बच्चों की मातृभाषा को समुचित सम्मान स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचित कराना चाहिए। दोस्तों एकदम से सही है, लेकिन मोस्ट सुटेबल क्या पता इससे भी मिल सकता है, ठीक है। बच्चों को केवल मानक भाषा के प्रयोग से ही पुरस्कृत करना चाहिए, बिल्कुल गलत है दोस्तों। केवल आ गया, आपको केवल दिखाना, बस काट दीजिए फटाक से। बच्चों की मातृभाषा का ही प्रयोग सदैव प्रयोग किया जाना चाहिए, दोस्तों गलत, क्योंकि इसमें भी क्या है, केवल एक ही चीज़ पर फोकस किया जा रहा है, इसीलिए ये भी गलत है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा कि बच्चे की मातृभाषा को समुचित सम्मान स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचित कराना चाहिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि भाषा के व्याकरण की समझ को, भाषा के व्याकरण की समझ को केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से ही आंका जा सकता है।
केवल लघुत्तरीय प्रश्नों के माध्यम से ही आंका जा सकता है, या फिर निबंधात्मक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए, या फिर संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए। दोस्तों राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट कीजिएगा जल्दी से, जल्दी कमेंट कीजिए। और दोस्तों क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। सभी भाई बहन जितने भी लाइव देख रहे हैं वो एक बार लाइक जरूर करें, लाइक करें, लाइक करें, लाइक करें, ठीक है दोस्तों, अगर अच्छा लग रहा हो तो ठीक है। अब दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो सकता है, तो इसका राइट आंसर होगा केवल, अब केवल दिखा कट कर दीजिए फटाक से, ठीक है, केवल कट कर दीजिए। निबंधात्मक प्रश्नों के माध्यम से आंका जा सकता है। अब आपके दो बचे हुए हैं, ठीक है, तो निबंधात्मक प्रश्नों के माध्यम से व्याकरण की समझ को आंका जा सकता है, तो आप कहोगे गलत। केवल निबंध के आधार पर कैसे हो सकता है, संबंध संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंका जा सकता है। एकदम से राइट आंसर हो जाएगा option number D is right answer, ठीक है। क्योंकि निबंध में आप बताइए, क्या निबंध में आपके रस, छंद, अलंकार ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन व्याकरण में ये सारी चीज़ें होती हैं, तो संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है? भाषा शिक्षण का उद्देश्य आपको बताना है, निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग करना, भाषा सीखते समय त्रुटियां बिल्कुल ना करना, भाषा की बारीकी और संदर्भ बोध को सही रूप से समझने की क्षमता को प्रोत्साहित करना, और भाषा के व्याकरण को सीखने पर बल देना। दोस्तों राइट आंसर क्या हो सकता है, आप सभी लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। तो दोस्तों यदि मैं आपसे कहता हूं कि निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग करना, भाषा अपने निजी अनुभवों के आधार पर, बिल्कुल गलत है दोस्तों। निजी अनुभवों के आधार पर थोड़ी ना करना है, इस चीज़ को ध्यान रखिए, समाज का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। भाषा सीखते समय त्रुटियां बिल्कुल ना करें, निगेटिव पॉइंट है दोस्तों, काट दीजिए तुरंत। भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप से समझने की क्षमता को प्रोत्साहित करता है, और आपका डी है भाषा के व्याकरण सीखने पर बल देता है। हमेशा व्याकरण सीखने से ही कुछ काम नहीं चलने वाला, हमें समाज के अनुरूप भी कार्य करना पड़ता है, आपकी जो मौलिक भाषा है उसको भी समझना पड़ता है और मातृभाषा में भी बात करना पड़ता है, तो व्याकरण वाला कट हो जाएगा। Option number C is right answer. समझ में आया ना दोस्तों? समझ में आया हो तो बताइए, आगे बढ़ते हैं, वरना आप बता दीजिए कि आपको ये समझ में नहीं आया, मैं आपको कमेंट बॉक्स में तुरंत आंसर दूंगा दोस्तों, ठीक है। आपको यहाँ किसी का नाम नहीं लूँगा क्योंकि यहाँ क्या है, टाइम वेस्ट मुझे नहीं करना है। मैं जानता हूं कि आप सभी लोगों का वक्त कितना महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है दोस्तों, कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चे क्या करते हैं? केवल मूल्यों का अर्जन करते हैं, केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं, अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं, या फिर केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं? दोस्तों बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। सभी भाई बहन कमेंट करें जल्दी से। तो केवल आया, कट कर दीजिए, केवल आया कट कर दीजिए। दूसरा फिर से इसमें भी केवल आया, काट दीजिए तुरंत। अब आपके पास दो बचे, लेकिन ध्यान रखिए दोस्तों, मैंने आपसे क्या बोला, 99% आपका गलत हो सकता है, लेकिन आप ये मत कहना कि जिसमें केवल है वो गलत ही है, ठीक है। थोड़ा सा पढ़ भी लेना कि केवल मूल्यों का अर्जन करते हैं, गलत हो जाएगा। केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं, गलत हो जाएगा। अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं, सही हो सकता है। और अगला केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं, तो क्या ये हो सकता है दोस्तों, क्या ये हो सकता है? जल्दी से कमेंट कीजिए कि बच्चे कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से क्या करते हैं दोस्तों। कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से क्या करते हैं? तो दोस्तों ध्यान रखिए कि बच्चे अपनी सांस्कृतिक धरोहर से भी जुड़ते हैं और मनोरंजन भी प्राप्त करते हैं। अब तो आप कंफ्यूज हो गए, दोनों ही सही है, दोनों ही सही है दोस्तों। मनोरंजन भी प्राप्त करते हैं और अपनी सांस्कृतिक धरोहर से भी जुड़ते हैं। लेकिन क्या बताइए कि ये सारे काम केवल और केवल मनोरंजन के लिए किए जाते हैं, एकदम से गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखिए आपका 99% जो केवल वाला होता है वो गलत होता है। तो option number C is right answer, C is right answer दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सीखने सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य क्या होता है? स्लाइड को छोटा करते हैं जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन दिखे। हाँ दोस्तों, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य क्या है दोस्तों? मुहावरे, लोकोक्तियों का ज्ञान प्राप्त कराना, कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता का विकास कराना, तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना, या फिर अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। दोस्तों राइट आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए फटाफट से कि प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है दोस्तों, किसकी? प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है। तो ध्यान रखिए प्राथमिक स्तर पर जब बच्चा छोटा होता है, लो मुहावरे, लोकोक्तियाँ, छंद, अलंकार इनको नहीं जानता है दोस्तों, ठीक है। कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता, क्या ये हो सकता है? तो केवल कहानी कविताओं को दोहराना थोड़ी है, ध्यान रखेंगे। तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना, तो क्या ये हो सकता है? तो हो सकता है। नेक्स्ट देखेंगे, अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना, क्या ये हो सकता है? तो आप कहोगे ये भी हो सकता है कहीं ना कहीं, पर ध्यान रखिए जो प्राथमिक स्तर पर बच्चे होते हैं ना, जो प्राथमिक स्तर पर बच्चे होते हैं उनको भाषा सिखाने का जो हमारा मेन उद्देश्य होता है, मेन मोटिव जो होता है, वो होता है आपका तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना, ठीक है। जब वो पढ़ने की योग्यता उनमें आ जाएगी तभी तो वो एक दूसरे के समक्ष जो है अपनी बातों को रख पाएंगे, अभिव्यक्त कर पाएंगे। समझने की कोशिश कीजिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखना क्या है।
लिखना क्या है दोस्तों? एक बेहद जटिल प्रक्रिया है, एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त किया जाना चाहिए, एक तरह की बातचीत है या फिर एक अत्यंत यांत्रिक क्रिया है। दोस्तों जल्दी से राइट आंसर फटाफट से सभी लोग कमेंट कीजिएगा अपना राइट आंसर क्या हो सकता है दोस्तों, आपका राइट आंसर क्या हो सकता है जल्दी से बताइए कि लिखना एक जटिल प्रक्रिया है। गलत दोस्तों, गलत, नेगेटिव पॉइंट है। एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त किया जाना चाहिए, क्या ये हो सकता है? तो हो सकता है। एक तरह की बातचीत है, लिखने से बातचीत करते हैं, गलत हो जाएगा। एक अत्यंत यांत्रिक प्रक्रिया है, क्या यंत्रों के यांत्रिक है? कौन से तुम उसमें मोटर लगाते हो, कौन सा क्या करते हो, तो यांत्रिक नहीं है। Option number B is right answer है, क्योंकि यह एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त करना चाहिए और जल्दी प्राप्त कर लेगा बच्चा तो लिखना, पढ़ना, बोलना सारे कामों को सीख जाएगा और दूसरों के समक्ष अपनी बातों को अभिव्यक्त करना भी सीख जाएगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा। और दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कक्षा, ये भी दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपका क्या है, एकदम से कैसा क्वेश्चन है, बेशरम क्वेश्चन है जो हर बार आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन होते हैं इस टाइप के जो आते हैं रहते हैं, उनसे कितना भी मना करिए कि अब मत आइए, मगर नहीं, उन्हें तो आना है हर बार, ठीक है। तो कक्षा एक के बच्चे खाली जगह, ये दो जगह लिखी हुई है, ठीक है, एवं से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभवों को लेकर ही विद्यालय आते हैं। अब आपको जो एक खाली जगह है उसमें पहला भरना है, दूसरी खाली जगह है उसमें दूसरा भरना है। अब आपको बताना है कौन सा आपका सही हो सकता है। दोस्तों जल्दी से बताइए, क्या यहाँ पर कक्षा एक के बच्चे घर परिवार, घर परिवार और परिवेश से प्राप्त बोलचाल के भाषा को अनुभव को लेकर ही विद्यालय आते हैं, या फिर घर परिवार दोस्तों से, या फिर घर परिवार और टीवी से? कक्षा एक के बच्चों की बात की जा रही है, ध्यान रखिए कक्षा एक के बच्चों की बात की जा रही है। तो आपसे अगर मैं कहूँ तो घर परिवार बिल्कुल सही है, लेकिन टीवी नहीं होगा तो ये वाला तो कट हो जाएगा। घर परिवार दोस्त, कक्षा एक में कितने दोस्त हैं यार उसके, तो बिल्कुल गलत नेगेटिव पॉइंट है। और ध्यान रखिए जब परिवेश की बात करते हैं वो परिवेश के बारे में भी इतना नहीं जानता, लेकिन जो घर परिवार और उसके पड़ोसी, देखिए परिवेश में तो काफ़ी दूर तक का एरिया आ सकता है, लेकिन उसके जो पड़ोसी है, उसके पड़ोस में रहते हैं, उनको वो भली भांति जानता है और उनसे ही बात करता है। इसीलिए आपका कक्षा एक के बच्चे घर परिवार एवं पड़ोसियों से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभव को लेकर ही विद्यालय आते हैं। तो ध्यान रखिए option number first is right answer. चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और आज का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो, ठीक है। और अपने भाई बहनों और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए। अगर अगर आप अगर आप एक व्यक्ति अगर दो या तीन लोगों को भी शेयर करते हैं तब भी मैं मुझे लगेगा कि हाँ आप लोग तैयारी कर रहे हैं और मेरे बारे में भी कुछ सोच रहे हैं दोस्तों, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जितने लोग लाइव आते हैं, जितना लोग देखते हैं, उतना मोटिवेशन प्राप्त होता है। आप लाइक करते हैं। देखिए हमेशा ध्यान रखिए कि किसी भी कार्य को करने के लिए आंतरिक जो अभिप्रेरणा है वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हमारे जो अंदर से मन के भाव है ना कि हमें आपको पढ़ाना चाहिए, बहुत अच्छे से पढ़ाना चाहिए, तो जब हमारे ये निकलेंगे ना तभी हम अच्छे से पढ़ा पाएंगे। और दोस्तों यदि आपको और लाइव क्लास चाहिए तो आप बता दीजिए, हम आपको और भी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन बस एक ही शर्त है कि आप हमारे साथ बने रहिए, ठीक है ना। आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। कक्षा एक और दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ से हो और किसी के लिए हो, किसके लिए होना चाहिए दोस्तों? राइट आंसर कमेंट कीजिए। इसमें भी दो जगह आपके खाली ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको उनमें भरना है। क्या पहले में अर्थ और उद्देश्य हो सकता है, अक्षर ज्ञान और मनोरंजन, शब्द पहचान और मूल्यांकन, अक्षर ज्ञान और उद्देश्य। दोस्तों बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। तो ध्यान रखिए, बहुत अच्छे दोस्तों, बहुत बढ़िया, कुछ लोगों के गलत भी आ रहे हैं यहाँ पे। आप ध्यान रखिए कि कक्षा एक और दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ किससे होना चाहिए? पढ़ने का प्रारंभ किससे होना चाहिए दोस्तों? तो अक्षर ज्ञान। आप ये तो जानते ही हैं कि पढ़ने का प्रारंभ किससे होना चाहिए, अक्षर ज्ञान से, क्योंकि अक्षर ज्ञान होना चाहिए और अक्षर ज्ञान इसमें भी है दोस्तों, ठीक है। अब दूसरी है और किसी के लिए हो, किसके लिए होना चाहिए? क्या मनोरंजन के लिए होना चाहिए? तो आप कहो गलत, गलत हो जाएगा दोस्तों, उद्देश्य के लिए होना चाहिए। एकदम से right answer option number D is right answer, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, और जितने आपके नंबर हुए ना, जितने नंबर आपके आए उतना आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। सभी लोग सही बताएं, ऐसा नहीं कि सर मेरे ट्वेंटी ऑफ ट्वेंटी आ गए, ठीक है, या फिर ट्वेंटी ऑफ नाइन्टी आ गए, तो ऐसा नहीं करना है। जितने आपके आ रहे हैं, अगर आपके दस भी आ रहे हैं, टेन आ रहे हैं, तो आप टेन ही बताइए। ये नहीं कि सर मेरे ट्वेंटी ऑफ ट्वेंटी आ गए, तो ऐसा नहीं करना है। जितने आपके आते हैं सही आप बताइए। यहाँ कोई आपसे ये यहाँ पे कोई प्रतियोगिता नहीं चल रही है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। आप यहाँ पर सीखने आए हुए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करिए, ठीक है। और एक चीज़ और, आप लगे रहिए क्योंकि CTET एग्ज़ाम आपका पाँच जुलाई को ही होगा दोस्तों, डेट नहीं हटने वाली है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने मार्क्स ज़रूर कमेंट कीजिए कितने आए हुए हैं, ठीक है। और फिर मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए दोस्तों, ठीक है। तो बाय बाय।